नमस्कार दोस्तों, आपका अपने परिवार THE SPEED STUDY पर एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों हम लोग जो है रीजनिंग का अगला टॉपिक आज पढ़ेंगे। उसी के आगे कल हम लोगों ने ranking and order and ranking का पार्ट वन देखा था, जिसमें हम लोगों ने छोटे-छोटे क्वेश्चन देखे थे जो बेसिक थे। आज हम लोग उसी के आगे देखेंगे दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे होंगे क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है, कहीं कोई डाउट हो तो बताइएगा दोस्तों। एक बार जल्दी से सभी लोग जय हिंद लिखिए दोस्तों और अपने अपने ग्रुप में शेयर कर दीजिए, ठीक। एक बार जल्दी से सभी लोग जय हिंद लिखिए और अपने अपने ग्रुप में दोस्तों शेयर कर दीजिए। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक। जल्दी से सभी लोग लिखिए, आइए कमेंट में आइए। आशीष, पंकज, अंकित, मोहित, जय हिंद दोस्तों, जय हिंद। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। क्या कह रहा है देखिएगा, कह रहा है छह बच्चों के समूह में क्यू पी से लंबा है लेकिन यल जितना लंबा नहीं है। यन यम और ओ, यन और ओ से लंबा है लेकिन पी जितना लंबा नहीं है। उनमें से सबसे छोटा कौन है? चलिए दोस्तों देखते हैं क्या कह रहा है, देखिएगा। कह रहा है दोस्तों क्यू पी से लंबा है। चलिए क्यू जो है वो दोस्तों पी से लंबा है लेकिन यल जितना लंबा नहीं है। मतलब दोस्तों क्यू पी से तो लंबा है लेकिन जितना लंबा यल है उतना लंबा क्यू नहीं है। इसका मतलब यल दोस्तों लंबा हो गया क्यू से भी। आगे यम यन और ओ से लंबा है। चलिए दोस्तों यम जो है यन और ओ से लंबा है लेकिन पी जितना लंबा नहीं है। तो देखिए यन जो है यहां पर पी है, ये आपका क्यू है और ये आपका यल है। क्या कह रहा है देखिएगा, कह रहा है कि यम यन और ओ से लंबा है। चलिए यम मान लीजिए यहां पर है दोस्तों, तो यम जो है वो यन और ओ से लंबा है, यन और ओ से लंबा है दोस्तों, लेकिन पी जितना लंबा नहीं है। मतलब पी से तो छोटा ही है यम यन ओ, लेकिन इतना लंबा नहीं है। तो कह रहा है उनमें से सबसे छोटा कौन है। जी हाँ दोस्तों, देखिए इस प्रश्न में दोस्तों इतना तो हमको पता है कि जो यम है वो यन और ओ से बड़ा है, लेकिन दोस्तों यन और ओ में, यन और ओ में ये नहीं दिखाया गया दोस्तों कि लंबा कौन है, या यन लंबा है ओ से या फिर ओ यन से लंबा है। इसीलिए दोस्तों डाटा जो है इनएडिक्यूलेट है, मतलब पता नहीं लगाया जा सकता दोस्तों कि कौन सबसे ज्यादा छोटा है। कहीं कोई दिक्कत दोस्तों? चूंकि हमको देखिए यन और ओ का रिलेशन नहीं दिया दोस्तों, ये तो पता है कि यम जो है यन और ओ से लंबा है, यम का रिलेशन पता है, यम तक तो पता था। अभी इसमें अगर पूछता दोस्तों कि सबसे बड़ा कौन है, याद रखिएगा, अगर इसमें पूछता कि सबसे बड़ा कौन है दोस्तों, तो सबसे बड़ा हमारा यल हो जाता। लेकिन इसमें कह रहा है कि सबसे छोटा कौन है दोस्तों, तो चूंकि छोटा देख रहे हैं कि यहां पर दो है, यन और ओ है, और यन और ओ में हमको कोई रिलेशन नहीं पता। देखते हैं अगले प्रश्न पर क्या कह रहा है। कह रहा है दोस्तों कि 60 छात्रों की कक्षा में जहां लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या की दोगुनी है, मतलब दोस्तों लड़के अगर यक्स हैं, लड़के अगर एक हैं, तो लड़कियां दोस्तों दो हैं, अर्थात इसकी दो गुनी हैं, और टोटल दोस्तों 60 छात्र हैं, तो इसका मतलब कि दोस्तों लड़के हो जाएंगे 20 और लड़कियां हो जाएंगी 40। ये कैसे किया समझ में आया कि नहीं? अगर नहीं समझ में आया हो दोस्तों तो याद रखिएगा, जो सुबह आपकी रेशियो एंड प्रपो, अ, मतलब कि रेशियो एंड प्रोपोर्शन की क्लास चल रही है दोस्तों, उसको आप लोग जरूर देखिएगा। ये मत सोचिएगा दोस्तों कि मैथ है, मैथ नहीं है दोस्तों। वाई ग्रुप में जो आपका रागा वाला पोर्शन है उसमें दोस्तों मैथ भी आती है, अर्थमेटिक, तो इसलिए दोस्तों दोनों क्लास आपके लिए देखना जरूरी है। तो देखिए दोस्तों, अर्थात 20 लड़के और 40 लड़कियां। चलिए क्या कह रहा है कि अगर रोहन की रैंक ऊपर से 17वीं है, ठीक है दोस्तों, रोहन जो है ऊपर से 17वें नंबर पर है। कौन दोस्तों? रोहन। रोहन यहीं पर है दोस्तों, ये ऊपर से 17वें नंबर पर है, तो यू सेवनटीन में लिख दे रहा हूं, अपर से 17 नंबर पर। आगे चलिए, और 9 लड़कियां उसके ऊपर हैं, ठीक है, नौ, नौ लड़कियां उसके ऊपर हैं दोस्तों, नाइन जी दोस्तों, अर्थात 9 लड़कियां उसके ऊपर हैं। फिर आगे चलिए, लड़कों से, लड़कों से नीचे से रोहन की स्थिति का पता लगाइए। अच्छा ये बताइए दोस्तों, ऊपर कितनी लड़कियां हैं? 9 लड़कियां हैं। टोटल ऊपर कितने लोग हैं दोस्तों? 17 लोग हैं। अगर 17 लोगों में 9 लड़कियां हो गई तो इसका मतलब ऊपर लड़के कितने हैं दोस्तों बताइए भाई? 9 लड़कियां हैं ऊपर, टोटल 17 लोग हैं। मैं कह दूं कि मेरे आगे 17 लोग खड़े हैं दोस्तों, जिसमें 9 लड़कियां हैं। इसका मतलब लड़के कितने खड़े हैं हमारे आगे बताइए? हमारे आगे 8 लड़के खड़े हैं ना। कितने लड़के खड़े हैं दोस्तों? हमारे आगे 8 लड़के खड़े हैं। यानी कि रोहन के, रोहन के ऊपर दोस्तों, रोहन के ऊपर 8 लड़के थे। और टोटल लड़कों की संख्या कितनी है दोस्तों? टोटल लड़कों की संख्या 20 है। तो जब ऊपर 8 हैं तो इसका मतलब नीचे कितने लोग होंगे? तो जो बचे होंगे दोस्तों वही तो नीचे होंगे। बताइए भाई, रोहन के ऊपर 17 लोग थे, सत्रह लोगों में नौ लड़कियां हैं, आठ लड़के हो गए, तो आठ लड़के वो हो गए और एक रोहन खुद भी तो लड़का है दोस्तों, अर्थात नौ लड़के ऊपर हो गए, तो नीचे कितने बचे दोस्तों? नीचे बचे ग्यारह। कितने बचे? ग्यारह। तो अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। किसी को कोई डाउट हो दोस्तों बताइए, किसी को को-, कोई डाउट हो तो बताइए। एक मिनट रुक जाइएगा दोस्तों, किसी को कोई डाउट हो तो दोस्तों बताइए। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं क्या कह रहा है। आ, अंकित सर एक बार फिर से बताइए। चलिए अच्छा देखते हैं, एक बार फिर से देख लीजिए सभी लोग क्या कह रहा है दोस्तों। इसमें क्या कह रहा था कि साठ लड़कों की एक कक्षा है, ठीक, साठ लड़कों की एक कक्षा में जहां लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या की दो गुनी है, यानी कि अगर लड़के एक हैं दोस्तों तो लड़कियां दो हैं, और टोटल हमारे पास साठ लोग हैं दोस्तों। जब टोटल साठ लोग हैं तो इसका मतलब कि लड़के हो गए बीस और लड़कियां हो गई बीस दूना चालीस। कोई दिक्कत? लड़के हो गए दोस्तों बीस और लड़कियां हो गई चालीस, इसमें कोई दिक्कत? आगे देखिए कह रहा है कि अगर रोहन ऊपर से सत्रहवें नंबर पर है, रोहन यहीं पर है दोस्तों, ऊपर से सत्रहवें नंबर पर है और नौ लड़कियां इसके ऊपर हैं, ऊपर दोस्तों नौ लड़कियां हैं। अगर नौ लड़कियां हैं तो इसका मतलब अगर नौ गर्ल हैं दोस्तों तो इसका मतलब कि दोस्तों आठ लड़के होंगे ऊपर, यही तो हुआ। अगर नौ लड़कियां हैं दोस्तों तो आठ लड़के ऊपर होंगे और आठ लड़के ऊपर हैं और एक रोहन भी लड़का, अर्थात नौ लड़का हो गया यहां तक। अब कह रहा है कि रोहन के नीचे लड़कों में नीचे से रोहन का स्थान पता लगाइए। तो नीचे दोस्तों कितने लोग होंगे? नीचे दोस्तों ग्यारह लोग होंगे। नीचे क्या कितने लोग होंगे? ग्यारह लोग होंगे। तो अब देखिए ग्यारह लोग इसके नीचे हैं तो नीचे से दोस्तों कितना हो जाएगा? ग्यारह और एक ये रोहन यानी कि बारहवां, नीचे से उसका स्थान हो जाएगा बारहवां दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। शायद पिछले अभी जब बताया था हमने शायद कुछ और बता दिया था। तो नीचे से दोस्तों ग्यारह, अच्छा ठीक है, मैंने संख्या बताई थी। अगर पूछे कि इसके नीचे कितने लड़के हैं दोस्तों तो ग्यारह लड़के होंगे, लेकिन अगर पूछे कि नीचे से कौन सा स्थान है दोस्तों तो कौन सा स्थान है, तो ग्यारह लड़के होंगे और एक रोहन खुद है, तो अर्थात नीचे से बारहवां स्थान है, अर्थात ऑप्शन नंबर सी इसमें सही आंसर होगा। समझ में आया कि नहीं दोस्तों? क्या कह रहा था? कह रहा था कि नीचे से कौन सा स्थान है। अगर ये होता कि रोहन के नीचे कितने लड़के हैं दोस्तों, अगर ये होता कि नीचे कितने लड़के हैं तब तो हमारा हो जाता कि मतलब कि ग्यारह हो जाता, लेकिन कह रहा है कि नीचे से किस स्थान पर है दोस्तों, तो इसलिए बारहवें स्थान पर है। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। कह रहा है दोस्तों कि पांच छात्रों में यम के और टी से भारी है। चलिए दोस्तों, यम जो है मान लीजिए यही यम है, ठीक, ये कौन है दोस्तों, ये है यम। यम जो है के और टी से भारी है। के और टी में कौन लंब मतलब ज्यादा भारी है ये नहीं पता है। फिर आगे देखिए, बी टी और पी से हल्का है। बी जो है टी और पी से हल्का है, यानी कि यहां पर पी है तो टी और पी से हल्का कौन है दोस्तों, टी और पी से हल्का बी है। पी यहां भी हो सकता है दोस्तों और पीछे भी हो सकता है। फिर देखिए के सबसे हल्का नहीं है, के सबसे हल्का नहीं है, अर्थात दोस्तों के जो है बी के इधर ही कहीं पर होगा, चाहे जहां पर हो। के जो है बी के इधर कहीं होगा, चाहे जहां पर हो। तो कह रहा है उनमें से सबसे हल्का कौन है, तो सबसे हल्का देखिए दोस्तों लास्ट में कौन है, बी, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं दोस्तों, क्या कह रहा था देखिएगा, एक बार फिर से बता रहा हूं, समझिएगा दोस्तों। कह रहा है पांच लड़कों की पांच छात्रों में यम के और टी से भारी है, तो यहां पर यम है दोस्तों, ये के और टी से भारी है। चलिए अगर दोस्तों सबसे हल्का बात कर रहा है तो इसमें जैसे आए वैसे आप बनाते चले चलिए, चाहे जैसे करिए। सबसे लंबा यम था तो यम सबसे लंबा है, बीच वाला अब के और टी में कौन लंबा है कौन छोटा है ये हमको नहीं पता। आगे चलिए, फिर कह रहा है बी टी और पी से हल्का है, तो टी से अगर टी से हल्का है तो टी से हल्का मतलब इधर कहीं बी है, ठीक, बी यहां कहीं है, और पी से भी हल्का है तो पी भी बी के पीछे ही कहीं पर पी होगा, बी के आगे तो होगा नहीं, क्योंकि सबसे हल्का बी ही दिख रहा है, टी और पी से हल्का है, तो इसका मतलब कि हल्का यहीं पर होगा। फिर देखिए के सबसे हल्का नहीं है, सबसे हल्का नहीं है इसका मतलब क्या हुआ कि जो के है दोस्तों वो यहां पर नहीं है, के दोस्तों यहां पर नहीं है, तो यहां नहीं है तो अर्थात पीछे कहीं होगा बी के, तो इसका मतलब सबसे हल्का कौन हो गया, सबसे हल्का बी हो गया, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। कहीं कोई दिक्कत हो तो बताइए। आगे देखिए क्या कह रहा है, ए बी सी डी और ई में प्रत्येक ने एक परीक्षा में अलग-अलग अंक हासिल किए। चलिए दोस्तों, बी सी और ई से अधिक, बी जो है यहीं पर दोस्तों बी है, बी सी और ई से अधिक, सी और ई से अधिक, ठीक है, तो ये बी है, ये सी है, ये ई है। सी और ई से अधिक और ए और डी से कम स्कोर करता है, ए और डी से कम स्कोर करता है। अब इसमें कोई जरूरी नहीं है दोस्तों, आ, भाई अब ये तो पता है कि ए और डी से कम स्कोर करता है, अर्थात इस तरह अगर, अगर इस तरह न समझ में आ रहा हो लाइन वाला दोस्तों तो इस तरह कर लीजिए। क्या कह रहा है कि बी जो है सी और ई से अधिक अंक हासिल करता है, इसका मतलब दोस्तों, इसका मतलब ये हुआ कि जो बी है जो बी है दोस्तों ये सी और ई से अधिक अंक हासिल करता है, सी और ई से अधिक अंक हासिल करता है। सी और ई है इसलिए सी आब्लिक ई कर दिए। फिर क्या कह रहा है, से अधिक और ए और डी से कम, यानी कि ए और डी से कम अंक हासिल करता है। ठीक, सी का स्कोर सबसे कम नहीं है। ठीक है दोस्तों, सी का स्कोर सबसे कम नहीं है, तो इसका मतलब ये क्लियर हो गया कि यहां पर कौन सा निशान लगेगा, इज ग्रेटर देन का। क्यों? क्योंकि सी सबसे कम नहीं है दोस्तों, इसका मतलब सी जो है ई से ज्यादा अंक हासिल करता है। तो सबसे अधिक किसने हासिल किया, तो सबसे अधिक दोस्तों ए और डी में किसी ने हासिल किया। अब ए और डी का देखिए, क्या ए और डी का इसमें कहीं दिए हैं कुछ, तो देखिए इसमें लिखा है दोस्तों कि ए और डी से कम स्कोर करता है, लेकिन ए और डी के बारे में इसमें कहीं भी जानकारी नहीं है, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा डाटा इंडिक्वेंट हो जाएगा, मतलब डाटा पर्याप्त नहीं है दोस्तों, क्योंकि ए और डी के बारे में कुछ बताया ही नहीं है कि ए बड़ा है या फिर डी बड़ा है। ठीक, कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताइए, कहीं कोई दिक्कत हो बताइए। ये सारे प्रश्न हैं दोस्तों, इसको मैं जब भेजूंगा तो आप इस पर प्रैक्टिस करिएगा, जो भी प्रश्न ना आए आप उसको टेलीग्राम ग्रुप पर भेज दीजिएगा दोस्तों, आपकी समस्या सॉल्व करवा दी जाएगी। ठीक, चलिए दोस्तों आगे चलते हैं और देखते हैं। कह रहा है अगर अमन को पता चलता है कि वह दाईं ओर से बारहवें स्थान पर है और बाईं ओर से चौथे स्थान पर है, चलिए दाईं ओर से बारहवां और बाईं ओर से चौथा, यानी कि बाईं ओर से चौथा यहीं पर है अमन, और दाईं ओर से दोस्तों बारहवां है, तो कतार में कितने लड़कों को जोड़ना चाहिए ताकि लाइन में 28 लड़के हो जाए। पहले देखिए टोटल कितने लड़के हैं, तो हमने कहा दोस्तों टोटल के लिए दोनों जोड़ करके एक घटा दीजिए, तो 12 4 16, 16 में से एक घटा दीजिए दोस्तों, तो यानी कि 15 लोग हैं। टोटल कितने लोग हैं दोस्तों, 15 लोग हैं। कितने लोग करना है दोस्तों, 28 लोग करना है, तो 15 में दोस्तों कितना जोड़े कि 28 हो जाए, तो भाई 15 में 13 जोड़ देंगे तो 28 हो जाएगा। तो वही कह रहा है कितने लड़के जोड़ें, तो अर्थात दोस्तों कितने लड़के जोड़ें, 13 लड़के जोड़ दें, यही आ जाएगा आंसर। कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताइए। देखिए जो अभी मैंने बताया था वो वाला उसी तरह है। कह रहा है 60 छात्रों की कक्षा में जहां लड़कियों लड़कों से दुगनी है। ठीक है दोस्तों, लड़कियां जो है लड़कों से दो गुनी है, यानी कि अगर लड़के एक हैं तो लड़कियां दो हैं, ये अगर बॉय ये गर्ल। कितने बच्चे हैं, 60 दोस्तों, तो इसका मतलब 40 लड़कियां हैं, 20 लड़के हैं। कह रहा है कमला एक लड़की कमला एक लड़की शीर्ष से सोलहवें स्थान पर रही। कमला है जो कि एक लड़की है, शीर्ष से सोलहवें स्थान पर रही, यानी कि ऊपर से सोलहवें स्थान पर रही कौन? कमला। अगर कमला से आगे नौ लड़कियां हैं, कमला से आगे नौ लड़कियां हैं, इसका मतलब आगे का मतलब ऊपर दोस्तों, कमला के ऊपर नौ लड़कियां हैं। कितनी लड़कियां हैं दोस्तों? नौ लड़कियां हैं। तो अगर दोस्तों ऊपर से टोटल सोलह लोग हैं, मतलब हमारे आगे दोस्तों अगर सोलह लोग खड़े हैं, सोलह लोगों में अगर दोस्तों नौ लड़की है, तो इसका मतलब लड़के कितने हैं दोस्तों? सात लड़के हैं ना, सात लड़के इसके ऊपर हैं कमला के। कमला के ऊपर दोस्तों कितने लड़के हैं? सात लड़के हैं। ठीक, अब देखिए दोस्तों कह रहा है कि कमला के बाद कितने लड़के हैं दोस्तों, तो टोटल हमारे पास दोस्तों 20 लड़के थे, 20 लड़के में सात लड़के तो कमला के ऊपर हैं, तो नीचे, अब चूंकि कमला दोस्तों लड़की है, अगर ये लड़का होता तो यहां पर सात तो था ही और एक ये भी जोड़ दिया जाता आठ, तो नीचे आ जाते बारह, लेकिन ये लड़की है दोस्तों तो इसका मतलब इसके ऊपर सात लोग हैं, टोटल बीस लड़के हैं, तो नीचे कितने बचे दोस्तों? नीचे बचे दोस्तों तेरह। इसका मतलब कमला के नीचे कितने लड़के हैं दोस्तों? तो कमला के नीचे दोस्तों तेरह लड़के हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताइए, कमेंट करिए, किसी भी प्रश्न में दोस्तों समस्या हो तो आप कमेंट करिए, और एक बार लिखिए दोस्तों जय हिंद। अगर समझ में आ गया दोस्तों तो एक बार जय हिंद लिखिएगा और वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। आगे हम लोग कल चर्चा करेंगे और इसकी पीडीएफ आपके व्हाट्सएप ग्रुप पर भेज दी गई है, टेलीग्राम पर भेज दी गई है। आपको अगर टेलीग्राम लिंक नहीं पता तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक दिया गया है, वहां से आप टेलीग्राम पे जाकर के पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। कोई भी समस्या हो दोस्तों कमेंट करिए। इस बार दोस्तों सिलेक्शन लेके ही रहना है, कोई भी प्रश्न नहीं छूटना चाहिए, आपके एक एक प्रश्न को मैं सॉल्व कराऊंगा दोस्तों। तो मिलेंगे अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद दोस्तों।